ABPS NEWS.
नमस्कार, मैं शिल्पी त्रिपाठी एबीपीएस के खास कार्यक्रम विधायक जी चले गांव की ओर में आपका स्वागत करती हूं। आज हम बात करेंगे गांव के विकास और पंचायत को लेकर कि गांव में क्या क्या समस्याएं होती हैं। आज हमारे साथ मौजूद हैं फतेहपुर से भाजपा विधायक करण सिंह पटेल जी। विधायक जी, बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में आपका।
गांव की समस्याएं मूल रूप से बिजली, पानी और सड़क की होती है। किसानों के लिए खाद बीज की होती है। वर्तमान सरकार हमारी भारतीय जनता पार्टी की सरकार, जो इनका सिद्धांत रहा है वो सिद्धांत के आधार पर सबका साथ सबका विकास, ये पूरा चरितार्थ कर रहे हैं। किसानों का, गरीबों का, वंचितों का, शोषितों का, उनके लिए विशेषकर कार्य किया जा रहा है। इस पे चाहे प्रधानमंत्री आवास योजना हो, चाहे राशन कार्ड का हो, किसानों के दृष्टि से अगर हम देखें तो जो पहले लाइन लगा करती थी यूरिया खाद के लिए, यूरिया खाद को नीम कोटेड करा देने के कारण अब उसका ब्लैक मार्केटिंग नहीं हो पाती है, पूरा का पूरा किसान के पास जाती है, किसान को लाइन नहीं लगाना पड़ता है। सड़कों के लिए गड्ढा मुक्त कर दिया गया है। वर्तमान सरकार केशव मौर्य जी जिसके मंत्री हैं, हमारे प्रदेश के उप मुख्यमंत्री हैं, वो पूरा का पूरा एक अभियान चलाकर पूरे देश की सड़कें गड्ढा मुक्त कर दी गई हैं। नई सड़कों की शुरुआत हो गई है। शिक्षा के क्षेत्र में गांव देहात के बच्चे, जहां पर केवल कमजोर लोगों के बच्चे पढ़ने जाया करते थे, वहां पर आज लोगों का मन बनने लगा है। आज की शिक्षा प्रणाली को लेके, पद्धति को लेके जितने प्राइमरी विद्यालय थे सब में बाउंड्री करवाई जा रही है। वहाँ पर बच्चों के बैठने की व्यवस्था कराई जा रही, पीने के पानी के लिए आरओ की व्यवस्था कराई जा रही है, कंप्यूटर की व्यवस्था कराई जा रही है और बच्चों को कपड़े ऐसे दिए गए हैं दो जोड़ी, जिनको बच्चे देख के बहुत ही प्रेम पूर्वक पहनते हैं, विद्यालय जाते हैं। जूता मोजा दिया गया, झोला दिया गया, पुस्तकें दी गई, स्वेटर दिया गया। आज विद्यालयों का, मैं जिस विद्यालय को गोद लिए हुए हूँ, आज उस विद्यालय को कभी अवसर आप लोगों को मिले तो देखिएगा, पूरी हरियाली, पूरी रंगाई पुताई, बच्चों के बैठने के लिए सीसी कैमरे, हर प्रकार की व्यवस्था कर दी गई है। गांव की समस्याएं एक दिन में दूर नहीं होंगी पूरी की पूरी, क्योंकि पंद्रह साल का कार्यकाल जो पुरानी सरकारों का रहा है, इतना गड़बड़ व्यवस्था हो गई थी कि गांव का व्यक्ति त्राहिमाम त्राहिमाम बोलने लगा था। आज मोदी जी की सरकार, केंद्र से प्रदेश की योगी जी की सरकार, इनके ऊपर जनता का विश्वास कायम हो गया है। 2014 में जो लोकसभा में जनता वोट किया था वो आशा के साथ किया था। 2017 में जो वोट किया वो विश्वास के साथ वोट किया। आज भारतीय जनता पार्टी के ऊपर, मोदी जी के ऊपर, योगी जी के ऊपर पूरी जनता को विश्वास हो गया है। जो पहले धान खरीद में या गेहूं खरीद में दलाली हुआ करती थी, किसानों के डायरेक्ट धान या गेहूं नहीं लिया जाता था, इस बार पूरा धान लिया गया, इसके पहले गेहूं लिया गया, गेहूं का पूरा मूल्य दिया गया, धान का दिया गया। पंद्रह लाख तीस हजार करोड़ रुपया गन्ना का भुगतान कर दिया गया है। आलू की खरीद भी शुरू होने जा रही है। किसानों के लिए पूरी की पूरी सुविधाएं, जिनके पास में ट्यूबवेल नहीं थे, पूरे उत्तर प्रदेश को डार्क जोन घोषित किए हुए थे, पूरा उत्तर प्रदेश का डार्क जोन समाप्त कर दिया गया है। जो भी किसान बोर करा के अपना खेत सींचना चाहता है वो बोर कराए, उनको कनेक्शन इमीडिएट दे दिया जा रहा है बिजली का, वो अपनी सिंचाई करें। पूरा का पूरा व्यवस्था, अगर मैं एक एक चीज को लेके चलूं, किसानों के लिए, मजदूरों के लिए, गरीबों के लिए, वंचितों के लिए, ऐसा जो सबका साथ सबका विकास का नारा दिया गया है। अभी जो प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के अंतर्गत गैस का वितरण किया गया, कुकिंग गैस का, उसमें कोई न जात का, न धर्म का, न संप्रदाय का, न ऊंच का, न नीच का, कुछ भी नहीं देखा गया है। सबको एक साथ जो उस सीमा के अंतर्गत आते थे, मानक में आते थे, सबको गैस दी गई। पैंसठ लाख गैस के कनेक्शन उत्तर प्रदेश में अब तक दिए जा चुके हैं। इसी प्रकार से प्रधानमंत्री आवास योजना में ऊंच नीच, गरीब अमीर, अमीरों को तो है ही नहीं है, जो मानक के अंतर्गत आए हैं उन सब लोगों को आवास की व्यवस्था की गई है। 2022 तक सब लोगों को आवास मिल जाएगा। जो स्वच्छता के रूप में है, स्वच्छता के लिए इस प्रकार के अभियान चलाए गए हैं कि आज जन जागरण हो गया है। आज जिस तरह से पहले लोग फेंक दिया करते थे सड़क में चलते चलते, मूंगफली खा लिए, पान थूक दिए, केला का छिलका फेंक दिए, आज हर आदमी संकोच करने लगा है कि नहीं, हमें सफाई रखना है। गंगा की सफाई का अभियान चल रहा है, वो अभियान भी हमारा सार्थक होगा। नहरों की खुदाई का काम चाल, चालू है। हर क्षेत्र में इस प्रकार से काम चालू हुआ है। अपराध मुक्त उत्तर प्रदेश हो गया है। जो उत्तर प्रदेश में बलात्कार, डकैती, छिनैती, अपहरण, ये सब हुआ करते थे, हत्या, वो आज बहुत कम हो गया है। पहले की तुलना में समाप्त की स्थिति में आ गया है। समाप्त तो होने की स्थिति पे कभी भी अपराध या भ्रष्टाचार, ये तो अपवाद स्वरूप आज हमें दिख रहे हैं। इसके अलावा पूरा का पूरा कंट्रोल है लॉ एंड ऑर्डर में। बिजली विभाग हमारा इतना बेहतर हो गया है, जो अनाउंस किया गया था 24 घंटा, 20 घंटा, 18 घंटा, ये बिजली हमको पूरे क्षेत्र में, पूरे प्रदेश में लोगों को उपलब्ध हो रही है।
विधायक जी, जैसे कि आपने कहा कि इस, बहुत स्कूलों में बहुत से मतलब पुताई करवा दी गई है, बाउंड्री करवा दी गई है, बच्चों को ड्रेस वगैरह दी गई, लेकिन जो स्कूलों में शिक्षकों की कमी है उसका क्या कारण है?
शिक्षकों की कमी का कारण आज का नहीं, ये पुराना कारण है। वो पुराना कारण को अब हम लोग अपॉइंटमेंट की तरफ बढ़ रहे हैं। शिक्षकों की कमी दूर होगी, इंजीनियरों की कमी दूर होगी, कमी पीएससी की कमी दूर होगी। ये पुरानी सरकार तो पीएससी की चौवन बटालियन ही समाप्त कर दिए थे। इसका 11 साल की ये, 11 महीने की ये सरकार, 11 महीने प्लस हो गया है, करीब एक साल होने जा रहा है। 11 महीने में ही ये इतना कर डाला है, काम इतना कर डाला है जो 5 साल में समाजवादी पार्टी नहीं कर पाई या बहुजन समाजवादी पार्टी नहीं कर पाई।
विधायक जी, जैसे आपने कहा कि सबको आवास दिए जाएंगे, जो प्रधानमंत्री आवास योजना है, ये ये बहुत जगह ऐसे लिखा देखा गया कि इससे ग्राम प्रधान का कोई लेना देना नहीं है, क्या ये बात सही है? सही है तो कैसे?
नहीं, ग्राम प्रधान को लेना देना क्यों नहीं है? ग्राम प्रधान सर्वे करवाता है, कौन मानक के अंतर्गत आता है, किसको गांव का सेक्रेटरी और ग्राम का प्रधान, ये लोग सर्वे करके देते हैं कि ये आदमी पात्र है, इसको आवास चाहिए, उसकी व्यवस्था की जाती है। और एक एक बार में नहीं, दो दो तीन तीन बार उसकी जांच होती है। कोई प्रधान अगर चाहे या सचिव चाहे गांव का कि गड़बड़ कर जाए, वो गड़बड़ होने वाली नहीं है।
विधायक जी, रोजगार की बात करें तो जब सरकार बनने के टाइम पे बीजेपी सरकार ने ये वादा किया था कि हर युवा को नौकरी दी जाएगी, लेकिन अभी भी रोजगार कहीं भी नहीं है।
कोई भी कार्य करने के लिए समय चाहिए होता है, योजना बनती है, योजना के बाद उसका क्रियान्वयन होता है। पहले तो हमारे सरकार की नीयत देखिए, योगी जी की नीयत देखिए। हर सरकार, हर व्यक्ति नीयत के आधार पर चलता है। अगर आदमी की नीयत अच्छी है तो नीति अच्छी बनेगी, नीति अच्छी बनेगी तो नियोजन सही होगा। हमारे योगी जी की नीयत बिल्कुल साफ है, नीति बन गई है, इस नीति को क्रियान्वयन करने के लिए समय लग रहा है। कौशल विकास में लाखों बच्चों को नौकरी मिल चुकी है, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना जो चल रही है। और भी एडवर्टीजमेंट किए गए, किए गए हैं, इनका सबका रिक्रूटमेंट चालू हो जाएगा।
विधायक जी, आपके हिसाब से गांव में ऐसी क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए जो जिससे कि आम आदमी खुशहाल जिंदगी जी सके?
देखिए, ये प्रश्न तो ऐसा है कि जितनी चीजें शहर में हैं ये पूरी की पूरी गांव में पहुंच जाए तो आम आदमी खुशहाल हो जाएगा। गांव में शहर जैसे ही सुविधाएं हों और ये प्रयास किया जा रहा है, हर घर पक्का हुआ जा रहा है, शहर जैसा हो जाएगा। बिजली अभी गांव में 18 घंटे मिल रही है और बढ़ा दी जाएगी, योजना सरकार बनाएगी, तो फिर गांव का आदमी गांव में रहना चाहेगा, वो शहर में आना नहीं चाहेगा। कृषि को, किसान की लागत को दूना करने के लिए जो योजना बनाई जा रही है, जब किसान ज़्यादा पैदावार करने लगेगा तब उनको शहर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। हर जिले में एक प्रोडक्ट जो वहाँ का मशहूर है उसको हम विकसित करने जा रहे हैं, वन प्रोडक्ट वन डिस्ट्रिक्ट। इस फार्मूले पे हर जिले में काम होंगे। अभी जो यहाँ पर इन्वेस्टर समिट आई, ये आज तक का रिकॉर्ड है, इतना बड़ा इन्वेस्टमेंट उत्तर प्रदेश में कभी नहीं हुआ है। आज उत्तर प्रदेश की तरफ इन्वेस्टर्स देख रहे हैं कि हम अपना उद्योग उत्तर प्रदेश में लगाएं, ये प्रदेश इन्वेस्ट करने लायक प्रदेश बन गया है। इन लोगों का रुझान देख के आप लोगों को, पूरा प्रदेश वालों को, अन्य लोगों को ये आकलन कर लेना चाहिए कि जब पूरे देश के विदेश के उद्योगपति उत्तर प्रदेश में अपना उद्योग लगाने के लिए उत्सुक हैं तो उत्तर प्रदेश उत्तम प्रदेश की राह पे आ गया है, इसमें कोई दो राय नहीं।
विधायक जी, जो गांव के, के अस्पतालों की हालत है, उसमें डॉक्टरों की जो कमी है, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे? या जो डॉक्टर, जो शहर के डॉक्टर हैं वो गांव जाना नहीं चाहते हैं या सरकार इस पर कोई ध्यान नहीं देती है?
सरकार हमारा ध्यान देना चालू कर दी है। ए, मुझे आंकड़ा तो नहीं मालूम है, मुझे लगता है हजार के लगभग, आंकड़ा एग्जैक्ट नहीं मेरे पास में, डॉक्टर अपॉइंट किए गए, कर लिए गए हैं और अपॉइंट किए जा रहे हैं। उत्तर प्रदेश में तो हर चीज़ की केवल ये कमी प्रदेश हो गया था, यहाँ पर हर चीज़ की कमी हो गई थी। अब धीरे धीरे उसका सब पूरा व्यवस्था की जा रही है। डॉक्टर वहाँ पर रहेंगे, मरीज देखे जाएंगे, पूरी दवाएं वहाँ पर मिलेंगी, हर प्रकार की व्यवस्था कर दी जाएगी।
हमारे ग्रामीण जनता को आप कोई संदेश देना चाहते हैं?
गांव की जनता से मेरा निवेदन है, आग्रह है, संदेश है कि जिस प्रकार से अपने घर को मजबूत करने के लिए प्रयास करते हैं, उसी प्रकार से वो समाज को घर की सफाई जिस तरह करते हैं उसी प्रकार से द्वार की सफाई करें। जिस प्रकार से अपने परिवार के बच्चे को, अपने परिवार के बुजुर्ग का ध्यान देते हैं, उसी प्रकार अपने गांव के बच्चों को, बुजुर्गों का ध्यान दें, प्रदेश का ध्यान दें, तो हमारा प्रदेश हिंदुस्तान में जो सबसे बड़ा भारतवर्ष का प्रदेश है, ये प्रदेश पूरा हिंदुस्तान के पटल पे आएगा और जब उत्तर प्रदेश हिंदुस्तान के पटल पे आएगा तो हमारा पूरा भारतवर्ष विश्व के पटल पे आएगा। आज मोदी जी पूरे विश्व में ऐसा स्थान कायम किए हैं भारतवर्ष का कि हर राष्ट्राध्यक्ष भारत आना चाहता है, हर देश प्रधानमंत्री मोदी जी को अपने देश बुलाना चाहता है।
बहुत बहुत धन्यवाद विधायक जी आपका। तो ये तो थे फतेहपुर से भाजपा विधायक करण सिंह पटेल जी, जिन्होंने बड़ी ही सूझबूझ के साथ हमारे सवालों के जवाब दिए। आगे भी हम आशा करते हैं कि विधानसभा में गांव के विकास को लेकर सवाल उठाते रहेंगे और हम आपको अन्य जनप्रतिनिधियों से मुलाकात करवाते रहेंगे। तब तक के लिए शिल्पी को दीजिए इजाजत। नमस्कार।